हेलो एवरीवन, दृष्टि के टीचिंग एग्जाम यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत है। मैं हूं गीतांजलि शुक्ला। जैसा कि आप सभी जानते हैं, हम यहाँ DSSSB के एक खास सेगमेंट पर चर्चा कर रहे हैं, यानी डी DSSSB का मतलब है दिल्ली अधीनस्थ सेवा चयन बोर्ड। इसमें जो भूगोल का सिलेबस है, सोशल साइंस के अंतर्गत भूगोल के सिलेबस में जो टॉपिक मेंशन है, उन टॉपिक्स की कंसेप्ट को समझने की कोशिश यहाँ हम कर रहे हैं। बेसिकली ध्यान रखिएगा, सिलेबस में मेंशन टॉपिक, ठीक है। इन टॉपिक्स में अभी कौन कौन सी खास इंपॉर्टेंट चीजें हैं, इंपॉर्टेंट कंसेप्ट हैं, इंपॉर्टेंट तथ्य हैं जो आपकी परीक्षा के लिहाज से इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, हम उन्हें यहाँ देखते हैं, ठीक है। तो आज हम किस खास टॉपिक पर चर्चा करने वाले हैं, तो देखिए हमने कई सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पर चर्चा पहले भी कर रखी है। आप Drishti Teaching Exams में जाकर, यूट्यूब चैनल में जाकर उसे देख सकते हैं। आज हम देखेंगे पृथ्वी की संरचना के बारे में। देखिए पृथ्वी की संरचना यानी Structure of the Earth या Structure of the Earth. ध्यान रखिएगा, जब भी हम पृथ्वी की संरचना के बारे में बात करेंगे तो बहुत सारी गतिविधियां जैसे भूकंपीय तरंगें, ज्वालामुखी से निकलने वाला लावा इत्यादि के माध्यम से विभिन्न वैज्ञानिकों ने समझा कि पृथ्वी के भूगर्भ में क्या है, कैसी स्थितियां हैं। क्योंकि हम सभी जानते हैं कि जैसे ही हम पृथ्वी पर, पृथ्वी में बाहरी सतह सतह से भीतर की ओर जाते हैं या गहराई में प्रवेश करते हैं तो हमें यह पता चल रहा है कि इतनी गहराई तक तो जाया नहीं जा सकता, पृथ्वी के कोर तक नहीं जाया जा सकता, लेकिन इस क्षेत्र से जो भूकंपी तरंगें बाहर की ओर निकलती हैं, उससे उन तरंगों के प्रभाव से, उन तरंगों के स्वभाव से, उनकी विशेषताओं के आधार पर यह पता लगाया जा सकता है कि पृथ्वी के भूगर्भ में क्या है। और अभी तक पृथ्वी के भूगर्भ के बारे में जो जानकारियां प्राप्त हुई हैं वे इन्हीं तथ्यों के आधार पर निकाली गई हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक है। इसी डेटा के आधार पर ये तथ्य प्राप्त किए गए हैं। अब इंपॉर्टेंट बात यह भी कि जैसे ज्वालामुखी से निकलने वाला जो लावा है वह किस क्षेत्र से निकलता है, और यानी क्योंकि पृथ्वी के भीतर यह क्या कहलाता है, मैग्मा, और जैसे ही यह भूपर्पटी पर बाहर की ओर आता है तो हम इसे क्या कह देते हैं, लावा। तो यह किस क्षेत्र से आता है, ये सभी जानकारियां कहाँ है, पृथ्वी की ही संरचना में समाहित है। तो आइए देखते हैं पृथ्वी की संरचना के बारे में। देखिए ध्यान रखिएगा, हम मोटी मोटी बात करने वाले हैं कि आखिर पृथ्वी के भीतर कैसी संरचना है। देखिए अब यह पूरी पृथ्वी है, इसके हम एक हिस्से को यहाँ से इतना काट के इसका डायग्राम यहाँ बनाते हैं, ठीक है।
ये कुछ इस तरीके से उबड़ खाबड़ इसलिए बनाया जा रहा है ताकि आपको ये पता चले कि पृथ्वी के जो ऊपरी हिस्सा है उसमें क्या है, महासागर भी है और महाद्वीप भी है। महाद्वीप यानी जहां पर उभरा हुआ हिस्सा है, स्थलाकृतियां बनी हुई हैं, पर्वतीय क्षेत्र हैं, और जो हिस्सा नीचे की ओर है वह क्या है, वह महासागरीय क्षेत्र है। ठीक है, और यह महाद्वीपीय। मुख्यतः यह मोटे तौर पर पृथ्वी को तीन हिस्सों में डिवाइड किया गया है। पहला हिस्सा कहलाता है उसका भूपर्पटी, जिसे हम क्या कहते हैं, क्रस्ट कहते हैं, जिसे हम क्या कहते हैं, क्रस्ट या भूपर्पटी। दूसरा हिस्सा कहलाता है उसका मेंटल, जिसे हम प्रावार कहते हैं, और तीसरा है कोर। ठीक, क्रस्ट भी दो भागों में डिवाइड है, ध्यान रखिएगा। ठीक है, मेंटल भी दो भागों में डिवाइड है और कोर भी दो भागों में डिवाइड है, जिसे हम inner core, outer core, inner mantle, outer mantle, inner crust और आउटर क्रस्ट के रूप में जानते हैं। ठीक है, अब एक और बात की जो मेंटल और कोर को डिवाइड करने वाली डिस्टेंस है, गहराई है, वह लगभग 2900 किलोमीटर है। मेंटल को कोर से डिवाइड करने वाली जो डिस्टेंस है वह कितनी है, लगभग 2900 किलोमीटर। ठीक है, मेंटल के सबसे ऊपरी हिस्से में कुछ यहाँ पर जो क्षेत्र है वह क्या है, दुर्बल मंडल। ठीक है, कुछ क्षेत्र है जहां पर आ, क्या है, दुर्बल मंडल है, यहाँ पर कुछ चट्टानें पिघली हुई अवस्था में भी पाई जाती हैं। ठीक है, अब एक और बात आपको क्या ध्यान रखना है कि पूरा का पूरा क्रस्ट प्लस मेंटल का ऊपर हिस्सा, ऊपरी हिस्सा मतलब क्या, आउटर मेंटल, ये पूरा आउटर मेंटल और ऊपर का पूरा क्रस्ट, ये क्या कहलाता है, क्रस्ट प्लस आउटर मेंटल, ये कहलाता है स्थल मंडल। इसीलिए आपने सुना होगा कि स्थल मंडल की गहराई कितनी है, 10 से 200 किलोमीटर तक। ठीक है, अब हम पृथ्वी के इन तीनों हिस्सों को डिवाइड करके पढ़ने की कोशिश, समझने की कोशिश यहाँ करते हैं। सबसे पहले हिस्से की बात करें जिसे हम क्या कहते हैं, क्रस्ट। ठीक है, इसे हम अगले स्लाइड से समझते हैं। इसे या पहले हिस्से को हम कहते हैं क्रस्ट या भूपर्पटी।
भूपर्पटी की यदि हम बात करें या क्रस्ट की बात करें तो आपको क्या ध्यान रखना है कि यह पृथ्वी का सबसे ऊपरी और ठोस हिस्सा है, ठीक है। जो विभिन्न प्रकार की स्थलाकृतियां पाई जाती हैं वे कहाँ पाई जाती हैं? क्रस्ट के सबसे ऊपरी हिस्से में। ध्यान रखिएगा, क्रस्ट यानी क्या? यानी पृथ्वी का सबसे ऊपरी हिस्सा, पृथ्वी का ठोस हिस्सा, ये भी आपको ध्यान रखना है। तो जब क्रस्ट के बारे में पढ़ेंगे क्या ध्यान रखना है कि यह भूपर्पटी का क्या है? ठोस हिस्सा है और यह पूरी पृथ्वी में सबसे बाहरी हिस्सा है, सबसे बाहरी भाग, ठीक है। और कौन सा? ठोस भाग, ध्यान रखिएगा, ठोस व पृथ्वी का सबसे बाहरी भाग। इसके बारे में खास बात, यह हिस्सा यानी पृथ्वी का यह ऊपरी हिस्सा क्या है? भंगुर होता है, ठीक है। भंगुर, ब्रिटल शब्द आपने सुना ही होगा, तो ध्यान रखिएगा कि यह क्या है? पृथ्वी का यह हिस्सा बहुत ही भंगुर होता है। भंगुर यानी जल्दी टूट जाने वाला, जल्दी टूटने वाला या जल्दी टूट जाने वाला, ध्यान रखिएगा। तो सब सबसे पहली बात क्या ध्यान रखना है आपको क्रस्ट के बारे में, भूपर्पटी के बारे में, कि यह पृथ्वी का सबसे बाहरी हिस्सा है और साथ में यह ठोस भी है। पृथ्वी का सबसे बाहरी और ठोस हिस्सा है, यह सबसे भंगुर हिस्सा है। ध्यान रखें, सबसे भंगुर का मतलब क्या, यानी यह हिस्सा आसानी से या जल्दी क्या हो तक हो सकता है, टूट सकता है, यानी इसमें बहुत जल्दी टूटने की प्रवृत्ति पाई जाती है। आप इसे इसके बारे में यह लिख सकते हैं। यदि हम क्रस्ट की या भूपर्पटी की मोटाई के बारे में बात करें तो भूपर्पटी की मोटाई महासागर के लिए और महाद्वीप के लिए अलग-अलग होती है। ध्यान रखिएगा, महासागर व महाद्वीप के लिए, महाद्वीप के लिए इसकी मोटाई अलग-अलग होती है, के लिए मोटाई अलग-अलग या मोटाई में भिन्नता पाई जाती है। अब हम समझते हैं कि आखिर यह भिन्नता क्यों पाई जाती है। मान लीजिए हम पृथ्वी के ऊपरी हिस्से की बात करें, आपने देखा कि यह क्रस्ट है, क्रस्ट में यह हिस्सा क्या है, महासागर, जहां पर क्या है, जल भरा हुआ है, ठीक। और यह हिस्सा है स्थलीय हिस्सा, जहां पर थोड़ी सा उभार भी है और कुछ हिस्सा पर्वतीय हिस्सा भी होगा जो और अधिक ऊंचा होगा, ठीक। महासागर का निचला वाला हिस्सा जो नीचे की तरफ है वह क्रस्ट के क्या है, सबसे नजदीक है, क्योंकि महासागर वाला हिस्सा क्या होता है, थोड़ी सा नीचे की ओर होता है, ठीक है। जबकि हम जैसे ही महाद्वीपीय हिस्से की ओर बढ़ेंगे तो आप देखेंगे कि महाद्वीपीय हिस्से में ऊंचाई क्या हो गई, थोड़ी सी बढ़ गई। किसकी तुलना में, महासागरों की तुलना में। महाद्वीपों में ऊंचाई थोड़ी क्या हो गई, बढ़ गई। इसलिए कहा जाता है कि महासागरों में भूपर्पटी की मोटाई क्या है, महाद्वीप की तुलना में कम है।
महासागरों में महासागरों में भूपर्पटी की मोटाई महाद्वीप की तुलना में क्या है? कम होती है, क्योंकि महासागर क्या है? थोड़ी सा नीचे की ओर है, इसकी ऊंचाई कम है, महाद्वीप की ऊंचाई ज्यादा है, इसलिए क्रस्ट क्या होगा? अधिक ज्यादा मोटा होगा, यहाँ पर इसकी लंबाई क्या होगी? थोड़ी सी कम होगी। जबकि पर्वतीय क्षेत्रों में, जो कि पर्वतीय हिस्से हैं या पर्वतीय श्रृंखलाएं हैं, प्रमुख पर्वतीय श्रृंखलाएं हैं, उनमें क्रस्ट की मोटाई या क्रस्ट की गहराई क्या होगी? और ज्यादा होगी और अधिक होगी। ये आपको ध्यान रखना है। देखिए, आमतौर पर महासागर के नीचे या महासागर पर जो क्रस्ट की मोटाई है वह पांच किलोमीटर है, ठीक है। महाद्वीपीय क्षेत्रों में क्रस्ट की मोटाई लगभग तीस किलोमीटर है, ध्यान रखिएगा। जो हिमालयन रीजन है, हमारे हिमालय की बात करें, हिमालयी पर्वतीय श्रृंखला की बात करें, तो वहां पर महासागर की मोटाई लगभग आ, क्या कहते हैं, क्रस्ट की मोटाई लगभग सत्तर किलोमीटर तक देखी गई है। औसत ध्यान रखिएगा, ये क्या है? औसत मोटाई है, आपको ये बात ध्यान रखना है। क्या है? औसत मोटाई, ठीक है। तो इस तरीके से हमने क्रस्ट के बारे में, भूपर्पटी के बारे में समझने की कोशिश की, क्योंकि महासागरीय हिस्से में इसकी मोटाई औसत पांच किलोमीटर, महाद्वीप में तीस किलोमीटर और औसत मोटाई अब यदि हम बात करें हिमालयन रीजन की, ध्यान रखिएगा, तो लगभग कितनी है? सत्तर किलोमीटर तक पाई जाती है, ठीक है। अब दूसरे हिस्से की बात करें, दूसरा हिस्सा पृथ्वी का कौन सा है? मेंटल। देखिए, हम अब मेंटल की बात कर लेते हैं। पहला हमने क्रस्ट के बारे में जो भी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन थी वो देख ली। मेंटल की यदि हम बात करें और दूसरी हेडिंग डालें प्रावार या मेंटल, तो यह पृथ्वी की ऊपर से गहराई या सतह से जैसे ही हम गहराई की तरफ जाएंगे तो ये पृथ्वी का कौन सा दूसरा हिस्सा है, ठीक है। और यह अभी दो हिस्सों में डिवाइड है। मेंटल का सबसे ऊपरी हिस्सा क्या कहलाता है? यह दुर्बल मंडल कहलाता है, ठीक है। तो पृथ्वी का यह क्या कौन सा हिस्सा है? दूसरा हिस्सा है। ऊपरी सतह से जब हम नीचे की ओर जाएंगे तो, गहराई की ओर जाएंगे तो इसके सबसे ऊपरी हिस्से को, मेंटल के सबसे ऊपरी हिस्से को क्या कहते हैं? दुर्बल मंडल। दुर्बल मंडल के नाम से जाना जाता है। आपको ध्यान रखना है किससे जुड़ा हुआ तथ्य है ये, मेंटल से। आपको इस डायग्राम में चीजें क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। तो मेंटल के बारे में क्या ध्यान रखना है कि मेंटल क्या है, एक तो भूपर्पटी के बाद पृथ्वी का गहराई में जैसे ही आप जाएंगे तो दूसरा हिस्सा है, ध्यान रखें कौन सा हिस्सा है, दूसरा। फर्स्ट क्या है, क्रस्ट, थर्ड क्या है, कोर, ठीक है, दूसरा हिस्सा है। इसके अलावा आपको क्या ध्यान रखना है कि जैसे ही आप अंदर की ओर प्रवेश करेंगे, जैसे ही यह इसकी गहराई आरंभ होती है, तो मेंटल के लिए क्या जानना है कि मेंटल की गहराई कहाँ तक है, उनतीस सौ किलोमीटर तक है।
ठीक है, इसका सबसे ऊपरी हिस्सा क्या है? दुर्बल मंडल है, यह आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा जो क्रस्ट को मेंटल से सीमा अलग कर रही है, यह ये बॉर्डर ध्यान रखिएगा, ये बॉर्डर ये किससे डिवाइडेड है? इसे मोहो मोहो असांतत्य कहते हैं। ये तथ्य आपको याद रखना है, ठीक है। तो क्रस्ट से क्रस्ट से क्रस्ट से जो सीमा डिवाइड करती है किसे? मेंटल को, उसे क्या कहते हैं? मोहो असांतत्य, मोहो असांतत्य, ठीक। अब एक और इंफॉर्मेशन क्या ध्यान रखना है, सबसे ऊपरी हिस्सा दुर्बल मंडल है। ये भी ध्यान रखना है कि मेंटल की सबसे निचली सतह की जो गहराई है वह कितनी है? उनतीस सौ किलोमीटर है, ठीक है। यानी आप क्या कह सकते हैं कि मेंटल और कोर के बीच या कोर की जो सबसे ऊपरी सतह है लगभग उनतीस सौ किलोमीटर तक है, ठीक है। यह आपको इंफॉर्मेशन ध्यान रखनी है। अब जब हम दुर्बल मंडल की बात कर रहे हैं, दुर्बलता मंडल की बात कर रहे हैं, तो ध्यान रखिएगा उसे Asthenosphere कहते हैं। दुर्बलता मंडल की जब बात आएगी आपको क्या ध्यान रखना है, इसे Asthenosphere कहते हैं, जहां एस्थेनो का अर्थ होता है दुर्बल, ठीक है। चट्टानें गर्म गलित अवस्था में पाई जाती हैं, इस वजह से इसे दुर्बल कहते हैं। क्षेत्र को क्या कहते हैं? दुर्बल मंडल। कुछ इंफॉर्मेशन थी किसके बारे में? मेंटल के बारे में, जो हमने समझने की कोशिश की। एक और खास बात क्या ध्यान रखना है कि जो दुर्बल मंडल है, यहाँ पर चूंकि चट्टानें क्या है, गर्म गलित अवस्था में पाई जाती हैं, तो ज्वालामुखी उद्गार के लिए यहाँ मान लीजिए दरार मिल गई, तो ये जो लावा है, ये जो मैग्मा है, निकलकर यहाँ से लावा की ओर बाहर की ओर निकलेगा, पृथ्वी की भूसतह पर, भूतल पर जाएगा, धरातल पर जाएगा। तो कहीं ना कहीं ज्वालामुखी के लिए जो सोर्स है, जो स्रोत है, वह कहाँ पर है? दुर्बल मंडल में है, या आप कह सकते हैं कि मेंटल में है। तो ज्वालामुखी, ज्वालामुखी का स्रोत, इसके लावा के लिए जो स्रोत है वह कहाँ पर है? मेंटल में है। तो इस तरीके से हमने मेंटल से जुड़ी हुई कुछ खास इंफॉर्मेशन शेयर की, ध्यान रखिएगा। अब एक और खास बात क्या ध्यान रखना है आपको, चूंकि हमने अभी पढ़ा कि क्रस्ट प्लस मेंटल का ऊपरी हिस्सा, क्रस्ट प्लस मेंटल का ऊपरी हिस्सा, या आप कह सकते हैं अपर मेंटल, ये मिलकर क्या बनाते हैं? ये मिलकर बनाते हैं Lithosphere, या आप कह सकते हैं स्थल मंडल। और स्थल मंडल की गहराई अभी हमने देखा कितनी है, लगभग 10 से 200 किलोमीटर तक, ठीक है। तो इस तरीके से हमने स्थल मंडल, क्रस्ट और मेंटल दोनों के बारे में इंफॉर्मेशन जानी। अब हमारा तीसरा हिस्सा है, ध्यान रखिएगा, क्या तीसरा हिस्सा है? कोर, ठीक, कोर सबसे तीसरा अंतिम हिस्सा है पृथ्वी का कोर। ये भी दो भागों में डिवाइड है, एक तो अपर कोर और दूसरा इनर कोर, सबसे अंदर वाला हिस्सा कोर। ठीक है, ये ध्यान रखना है आपको कि चूंकि हम कोर के बारे में पढ़ रहे हैं तो इसके लिए बेसिक चीज, बेसिक इंफॉर्मेशन क्या ध्यान रखना है कि कोर के बारे में हमें कैसे पता चला। कोर के बारे में हमें पता चला भूकंपीय तरंगों के माध्यम से, भूकंपीय तरंगों के माध्यम से, तरंगों के माध्यम से हमको कोर के बारे में जानकारी प्राप्त हुई। और एक और खास बात ध्यान रखना है आपको इसी के बारे में, यानी जब हम कोर के बारे में ही इंफॉर्मेशन साझा कर रहे हैं तो आपको क्या ध्यान रखना है कि जो कोर है, कोर की जो आ, अंतिम लिमिट है, जहां पर इसे हम क्या कहते हैं, डिवाइड करते हैं, क्योंकि कोर क्या है, एक तो अपर कोर है, एक है इनर कोर। यह जो बीच वाला हिस्सा है यह लगभग इक्यावन सौ किलोमीटर पर है। ठीक है, कोर की बात की जाए तो इसका जो अपर कोर वाला हिस्सा है, बाहर वाला हिस्सा है, बाहर कोर जिसे हम कहेंगे, वो ध्यान रखिएगा कि वह तरल अवस्था में पाया जाता है। आप इसे इमेज में ही यहाँ पर इमेज बना सकते हैं और आप ध्यान रख सकते हैं कि यदि हम मान लीजिए कोर की कोर को देखते हैं, ये अपर कोर और इनर कोर, तो अपर कोर तरल अवस्था में पाया जाता है, ठीक है, और इनर कोर ठोस अवस्था में पाया जाता है। ठीक है, इस अवस्था में ठोस अवस्था में पाया जाता है। कोर के बारे में ही एक और खास इंफॉर्मेशन ध्यान रखेगा, यहाँ पर जितने भी भारी तत्व हैं वे पाए जाते हैं। भारी तत्व, भारी तत्व में क्या आ जाता है, निकल, और क्या आएगा, ध्यान रखिए नीफे, माफ कीजिएगा, जैसे हम बोलते हैं किसे एफ ई, लोहा, लोह तत्व यहाँ पर पाया जाता है, जैसे हम फेरम कहते हैं, फेरम। ठीक है, और इसी का शॉर्ट फॉर्म फिर क्या निकल के आता है, नीफे। तो जो कोर है कौन से तत्वों से निर्मित है, ध्यान रखिएगा नीफे। इस वजह से कोर को नीफे परत भी कहा जाता है। ठीक है, इस वजह से कोर को क्या कहा जाता है, नीफे परत। तो क्रोड की जब हम बात करेंगे, सबसे भीतरी हिस्से की जब हम बात करेंगे, ध्यान रखिए ये भारी तत्वों से, भारी पदार्थों से मिलकर बना है, इस वजह से इसे नीफे कहा जाता है। भारी पदार्थों में निकल और फेरम है, और इसी का शॉर्ट फॉर्म निकालकर नीफे कर दिया है, नीफे परत, इस वजह से इसका नाम है। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा ये कोर से संबंधित जो भी इंफॉर्मेशन थी, सबसे इंपॉर्टेंट बात, इसे भूकंपी तरंगों के माध्यम से इस, इस परत के बारे में जानकारी प्राप्त हुई थी, ये भी एक इंपॉर्टेंट बात है, क्योंकि भूकंपी तरंगों का जो वेग है वह डिफरेंस हो जाता है, डिफरेंट हो जाता है किसमें, अलग अलग परतों में। ठीक, तो इस तरीके से हमने पृथ्वी की आंतरिक संरचना में जो तीन हिस्से हैं, जैसे क्या क्या, एक तो सबसे पहले ऊपरी हिस्सा है भूपर्पटी, फिर मैंटल और फिर अंत में कोर। इन तीनों को हमने समझने की कोशिश की, इनकी बेसिक इन्फॉर्मेशन जो आपको पता होनी चाहिए वे हमने जानने की कोशिश की है। ठीक है, मिलते हैं अब अपनी अगली वीडियो में, तब तक आप पढ़ते रहिए, रिवीजन करते रहिए। शुक्रिया।